India Aajkal, सच खबर हर पल।
राहुल गांधी, कांग्रेस और भारत जोड़ो न्याय यात्रा। लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों की घोषणा के साथ ही राहुल गांधी और कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का समापन हो गया है। यात्रा के दौरान राहुल गांधी ने कांग्रेस के मैनिफेस्टो का ट्रेलर दिखाकर लोगों का ध्यान खींचा। मणिपुर से निकली राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा मुंबई पहुंचकर खत्म हो गई। न्याय यात्रा भारत जोड़ो यात्रा से थोड़ी अलग रही, जिसमें राहुल गांधी को कई राज्यों में धक्के खाने पड़े। न्याय यात्रा के दौरान ही ममता बनर्जी ने इंडिया गठबंधन को छोड़कर अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया और नीतीश कुमार को भी साथ छोड़ने का बहाना मिल गया। भारत जोड़ो न्याय यात्रा राहुल गांधी की पहली और दूसरी यानी भारत जोड़ो न्याय यात्रा में काफ़ी फ़र्क देखने को मिला है। राहुल गांधी की पहली यात्रा से दूरी बनाने वाले समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव का साथ भी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान मिल गया और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के साथ कांग्रेस का दिल्ली में चुनावी गठबंधन भी हो गया, जिसे पिछली यात्रा के समापन समारोह का न्योता तक नहीं भेजा गया था। हालाँकि अरविंद केजरीवाल की जिद के चलते पंजाब में कांग्रेस को आम आदमी पार्टी के साथ में फ्रेंडली मैच भी खेलना पड़ रहा है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा का समापन भी विवादों भरा हुआ है। राहुल गांधी के भाषण पर नया बवाल शुरू हो गया है। राहुल गांधी के भाषण से एक कीवर्ड शक्ति को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे विपक्ष पर टूट पड़े हैं। परिवार वाले विवाद के बाद में ये दूसरा बड़ा मौका है जब प्रधानमंत्री मोदी ने विपक्षी खेमे की बातों से बाजी पलटने की कोशिश की है। आखिर राहुल गांधी किसके लिए लड़ रहे हैं? भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू होने से पहले ही राहुल गांधी ने साफ़ कर दिया था कि वो लोगों को इंसाफ दिलाने के लिए सड़क पर उतर रहे हैं। पाँच सूत्री न्याय के नाम पर तो राहुल गांधी ने पहले ही उन सूत्रों के नाम बता दिए थे, जिनके नाम हैं युवाओं के लिए न्याय, नारी के लिए न्याय, किसान के लिए न्याय, श्रमिक के लिए न्याय और हिस्सेदारी के लिए न्याय। कांग्रेस की तरफ़ से कैंपेन चल रहा है, अन्याय के खिलाफ लड़ाई जारी है, न्याय का हक मिलने तक। कांग्रेस की तरफ़ से एक्स पूर्व में ट्विटर पर बार बार लिखा जा रहा है, हमने देश को बता दिया है कि हम किसान, महिला, युवा, श्रमिक और हिस्सेदारी के लिए क्या करेंगे। लेकिन जिन लोगों के साथ लेकर लड़ाई ये लड़नी है, और जिसके खिलाफ ये लड़ाई लड़ी जा रही है, राहुल गांधी अपनी ही बातों में उलझकर रह गए लगते हैं। किसी भी नेता की सार्वजनिक मंचों से कही गई बातें राजनीतिक बयान होती हैं और ये बयान हमेशा ही राजनीतिक रूप से दुरुस्त होने चाहिए। इतना दुरुस्त कि राजनीतिक विरोधियों को उसे काउंटर करने में लोहे के चने चबाने पड़े। हो सकता है अपनी तरफ़ से राहुल गांधी एजेंडा सेट करने की कोशिश कर रहे हों, लेकिन बीजेपी महफिल लूट कर ले जाती है। राहुल गांधी को यह नहीं बोलना चाहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब लालू यादव जैसे मज़े हुए नेता की बातों पर बाजी पलटने की रणनीति अपना सकते हैं तो उनका क्या हाल हो सकता है? ये तो राहुल गांधी खुद भी मानते हैं कि मोदी उनसे अच्छा भाषण देते हैं। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन के मौके पर राहुल गांधी ने जिसके खिलाफ लड़ाई लड़ने की बात बतानी चाहिए, वहीं पर थोड़ा सा चूक गए। राहुल गांधी ने एक शक्ति का ज़िक्र किया जिसके खिलाफ वो लड़ रहे हैं। राहुल गांधी ने यह भी बताया कि वो राजा के खिलाफ लड़ रहे हैं, राजा की शक्ति के खिलाफ, लेकिन तभी शक्ति को हिंदू धर्म से जोड़ दिया। अगर हिंदुत्व से जोड़े बिना ही राहुल गांधी आगे बढ़ गए होते तो भी कोई दिक्कत नहीं होती। अगर शक्ति की जगह राजा की ताकत बोल दिए होते तो भी चल जाता, लेकिन हिंदू धर्म का नाम लेकर के फंस गए। बिल्कुल वैसे ही जैसे राहुल गांधी के हिंदू, हिंदुत्व और हिंदुत्ववादियों में फ़र्क समझाने की कोशिशें बार बार नाकाम होती रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शक्ति के बहाने हमले की धार न सिर्फ़ कमज़ोर करने की कोशिश की है, बल्कि उन्होंने निशाना ही पलट दिया है। अब अगर ऐसी चीज़ें, चीज़ों में राहुल गांधी की राजनीति उलझी रही तो न्याय दिलाने के दावे का क्या होगा? पाँच न्याय दिलाने का वादा अंजाम तक कैसे पहुंचेगा? क्या राहुल गांधी को अब तक यह समझ में नहीं आया कि वो मौजूदा दौर की सबसे बड़ी राजनीतिक शक्ति से लड़ाई लड़ रहे हैं? और ऐसी लड़ाई में छोटी से छोटी चूक भी लड़ाई का रुख मोड़ देती है और हथियार बैकफायर करने लगते हैं। न्याय यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा में फ़र्क। न्याय भारत जोड़ो न्याय यात्रा और न्याय यात्रा में फ़र्क। विवाद तो बहुत सारे कन्याकुमार, कन्याकुमारी से कश्मीर तक वाली राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में भी हुए थे, लेकिन राहुल गांधी ने अपनी छवि बदल डाली थी। पहले राहुल गांधी की इमेज बन गई थी कि वो किसी भी काम को अंजाम तक पहुँचाने से पहले ही छुट्टी लेकर के विदेश के दौरे पर चले जाते हैं। राहुल गांधी ने पूरे रास्ते पदयात्रा की। कई जगह तो साथी नेताओं के लिए भी साथ में चलना मुश्किल हो गया, क्योंकि वो काफ़ी तेज चलते या फिर जॉगिंग वाले जोश से भर जाते थे।
भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान तो राहुल गांधी ने छोटा सा विदेश दौरा भी किया, लेकिन मणिपुर से मुंबई तक का सफ़र पूरा किया। भारत जोड़ो न्याय यात्रा वैसे भी छोटी थी और पैदल के साथ साथ वाहनों से भी चलने का प्रावधान पहले से ही रख लिया गया था। भारत जोड़ो न्याय यात्रा 106 जिलों से होकर गुजरी, जबकि भारत जोड़ो यात्रा में क्षेत्र जिलों को ही कवर किया गया था। भारत भारत जोड़ो न्याय यात्रा बासठ दिनों में ही खत्म हो गई, जबकि भारत जोड़ो यात्रा 140 दिन तक चली थी। चुनावी सफलता के पैमाने पर तौलें तो पहली यात्रा के दौरान कांग्रेस की हिमाचल प्रदेश में सरकार बनी थी, जो राज्यसभा चुनाव के दौरान बाल बाल बची है। उसके बाद कर्नाटक में भी सरकार बनी, जिसका कुछ क्रेडिट तो कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को भी मिलना चाहिए, क्योंकि वो साउथ से आते हैं। फिर पाँच राज्यों में हुए विधानसभा चुनावों में दो राज्यों में सरकार गंवाकर भी अगर कांग्रेस ने तेलंगाना में सरकार बना ली तो मौजूदा हालात में कोई यह मामूली बात नहीं है। लेकिन कांग्रेस को मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में हार की फ़िक्र ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ की लड़ाई लोकसभा चुनाव 2024 की तरह थी, जिसमें कांग्रेस को बीजेपी से अपनी खोई हुई ताकत को छीन लेना था, लेकिन कांग्रेस इससे चूक गई। अब गलती एकनाथ की हो या दिग्विजय सिंह की, दर्ज तो राहुल गांधी के खाते में ही होगी। खैर, भारत जोड़ो न्याय यात्रा में राहुल गांधी ने क्या खोया और क्या पाया? अव्वल तो न्याय यात्रा को राहुल गांधी की पिछली यात्रा से ज़्यादा प्रभावी होना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हो सकता है ये यात्रा इंडिया ब्लॉक के बैनर तले निकाली होती तो शायद ज़्यादा असरदार होती। भारत जोड़ो न्याय यात्रा से परहेज रखने वाले अखिलेश यादव का राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होना एक उल्लेखनीय उपलब्धि है, लेकिन ममता बनर्जी और नीतीश कुमार का पूरी तरह से साथ छोड़कर चले जाना लालू यादव के मुकाबले कांग्रेस के लिए बड़ा झटका समझा जाएगा। शिवाजी पार्क में राहुल गांधी, राहुल शिवाजी पार्क में राहुल गांधी ने विपक्षी खेमे के नेताओं के साथ शक्ति प्रदर्शन की यथासंभव कोशिश ज़रूर की, लेकिन नतीजा कुछ खास निकल कर आया हो ऐसा नहीं लगता। तेजस्वी यादव, एम के स्टालिन ज़रूर मौजूद रहे, लेकिन अरविंद केजरीवाल और अखिलेश यादव की कमी खल रही थी। लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी को अखिलेश यादव और अरविंद केजरीवाल का साथ तो मिला है, लेकिन दिल्ली की ही तरह पंजाब में भी आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन हो गया होता तो बात कुछ और ही होती। विपक्ष के और भी बहुत सारे नेता भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन समारोह में शामिल हुए, जैसे डी राजा, उद्धव ठाकरे, शरद पवार और फारूक अब्दुल्ला जैसे नेताओं का मंच पर खड़ा होना विपक्ष के एकजुट होने का संदेश देता है, लेकिन वो बहुत प्रभावी नज़र नहीं आता है। पाँच न्याय के बहाने राहुल गांधी ने घूम घूम कर चुनाव की घोषणा से पहले ही कांग्रेस का मैनिफेस्टो तो बता ही दिया है। युवाओं के लिए ग्रेजुएट होते ही अप्रेंटिसशिप, महिलाओं के लिए केंद्र सरकार की नौकरियों में पचास फ़ीसदी आरक्षण और परिवार की एक महिला को साल में एक लाख रुपए देने का ऐलान। यह ऐसे ऐलान हैं, ऐसे मैनिफेस्टो की ऐसी घोषणाएँ हैं जो लोगों का ध्यान तो अपनी तरफ़ खींचते ही हैं।
लेकिन शक्ति पर शुरू हुई राजनीतिक बहस ध्यान भटका भी देती है। अब भले ही कोई उसे आसुरी शक्ति के रूप में समझाता फिरे, तीर कमान से छूट जाने के बाद शक्ति के इलाज के लिए तो संजीवनी बूटी की ही ज़रूरत पड़ती है।
India Aajkal, सच खबर हर पल।